हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel the focus trader में। तो गाइस आशा करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। Let's see जानते हैं कि silver के बारे में कि silver में कहाँ तक पॉसिबिलिटी है कि दिवाली तक क्या लॉटरी निकल सकती है आपकी। दिवाली में आपकी हो सकता है बल्ले बल्ले हो जाए, हो सकता है कि उड़ जाए, अप साइड में निकल सकता है या डाउन साइड में जा सकता है। क्या सपोर्ट बना हुआ है, किस एक पर्टिकुलर रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद हो सकता है कि ये ऊपर निकल जाए। तो इन सभी चीज़ों को, सप्लाई जोन डिमांड जोन को आपको मैं ईजिली टेक्निकल चार्ट्स पे समझाने वाला हूँ और आपको आसानी से सब कुछ समझाऊंगा। ठीक है ना गाइस, जहाँ पर आपको trading strategies, technical charts, risk management क्या होगा, ट्रेडिंग करने का तरीका, लेवल बनाने का तरीका, एंड आपको मैं यहाँ पर intraday short term positionally level बताने वाला हूँ, जो कि आपको 6 नवंबर यानी कि नेक्स्ट वीक 6 नवंबर यानी कि मंडे को क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है। एंड अभी तक आपने गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो गाइस जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, ताकि आपको टाइम से नोटिफिकेशन मिल सके। तो गाइस वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखना, वीडियो को मिस मत करना। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको डिस्क्लेमर दे दूं, ये video only for educational purpose के तौर पर बनाई जा रही है। मैं आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार का बाय एंड सेल के बारे में रिकमेंडेड नहीं करूँगा और आपकी प्रॉफिट एंड लॉस की स्वयं जवाबदारी होगी। तो चलिए गाइस, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि इंटरडे के हिसाब से भी और पोजिशनल लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी, क्योंकि अगर मैं आपको वन डे के चार्ट पर दिखाऊँ ना, ये मैंने silver का वन डे का चार्ट लगाया हुआ है गाइस यहाँ पे। अगर आप इस चीज़ को नोट कर रहे होंगे गाइस यहाँ पे, यानी कि अगर मैं आपको मार्क करके दिखाऊँ एरिया, तो फिर आपको यहाँ पे क्लियर क्लियर आपको ये जो रेंज है ना, ये रेंज बिल्कुल N T Z, N T Z बिल्कुल नो ट्रेड जोन, ये बिल्कुल नो ट्रेड जोन है गाइस। यहाँ पे आप यहाँ पे किसी भी प्रकार का ट्रेड ना बनाए इस एरिया के अंदर। आपको जो ट्रेड बनाना है गाइस, वो ट्रेड कहाँ पे बनाना है, आप ट्रेड बना सकते हैं गाइस। अगर वन डे के चार्ट पर मैं आपको क्लियर दिखा देता हूँ इस चीज़ को, अगर यहाँ पे है ना, अगर silver अपसाइड में यानी कि बहत्तर हज़ार तीन सौ इकसठ, अगर बहत्तर हज़ार तीन सौ इकसठ से यहाँ पे ऊपर निकलता है और यहाँ पे सस्टेन करता है गाइस, तो फिर ये आपको अपसाइड में जो टारगेट दिखाएगा तिहत्तर हज़ार सात सौ तक के आपको अपसाइड में लेवल दिखा सकता है, यानी कि तिहत्तर हज़ार सात सौ साठ तक जा सकता है silver अपसाइड में। और ये यहाँ पर है ना, यहाँ पर ट्रेड लाइन, यहाँ पर ट्रेड लाइन का एंड यहाँ पर ट्रेड लाइन का रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। और डाउन साइड में कहाँ तक जा सकता है, अगर गाइस यहाँ पे इस लेवल को ब्रेक करता है, अगर ये सत्तर हज़ार नौ सौ पचास को ब्रेक करता है और डाउन साइड में फिर आपको जो नीचे साइड में जो लेवल मिलेंगे सत्तर हज़ार साठ, सत्तर हज़ार साठ तक के आपको लेवल ईजिली मिल जाएंगे यहाँ पे डाउन साइड में। और हो सकता है कि ये नीचे साइड में आपको फिर डाउन साइड में उनहत्तर हज़ार उनहत्तर हज़ार तक भी आपको लेवल दिखा सकता है फिर ये डाउन साइड में, अगर ये यहाँ से ब्रेक करता है तो लेवल। अगर ये सत्तर हज़ार पचास को नीचे जाता है ना तो फिर आपको ये डाउन साइड में उनहत्तर हज़ार तक भी लेवल दिखा सकता है। लेकिन पॉसिबल जब ही है गाइस वो, जब ये इस सपोर्ट को ब्रेक करे। पॉसिबल जब ये गाइस वो, जब ये इस लेवल को ब्रेक करे, जब ही नीचे साइड की डाउन साइड की पोजीशन आप बना सकते हैं इसके अंदर, अगर ये लेवल ब्रेक करता है तो गाइस। तो गाइस मैं आपको थोड़ा चार्ट को अगर क्लोज करके दिखाऊँ ना तो आपको क्लियर समझ में आएगा कि मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ ना, क्योंकि यहाँ पर जो एक चैनल ड्रॉ हुआ है ना, यहाँ पर जो एक चैनल ड्रॉ है गाइस, ये वाला चैनल, यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया इसने, एंड यहाँ पे सपोर्ट, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस, फिर यहाँ पे सपोर्ट बनाया, फिर यहाँ पे कंसोलिडेट जोन। अगर ये यहाँ से अप साइड में मैंने आपको बता ही दिया, अगर यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करता है तो फिर देन नीचे साइड में आ सकता है, और अगर इसका ये ब्रेकआउट करेगा गाइस यहाँ से तो फिर यहाँ से ये अप साइड में निकल सकता है गाइस। और अगर मैं आपको फोर आवर्स के चार्ट पर लेकर चलता हूँ गाइस मैं, तो ताकि आपको क्लियर, आपको क्लियर, आपको सभी चीज़ क्लियर आपको समझ में आ सके इसके अंदर। तो गाइस यहाँ पे है ना क्लियर एक आपको बिल्कुल एक इम्पोर्टेंट चीज़ नज़र आ रही होगी यहाँ पे, जो कि मैंने आपको वन डे के चार्ट पे चेक कराया था। यहाँ पर ये जो एरिया मैं बता रहा हूँ बार बार आपसे, ये बिल्कुल नो ट्रेड जोन है गाइस। यानी कि अगर आपको मैं क्लियर बोलूँ तो बहत्तर हज़ार तीन सौ साठ एंड सत्तर हज़ार नौ सौ तिरसठ, ये बिल्कुल नो ट्रेड जोन है गाइस ये वाला। या तो इसके ऊपर ब्रेकआउट करे और यहाँ पे सस्टेन करे तो अप साइड में मैंने आपको बता ही दिए लेवल्स क्या मिल सकते हैं, और डाउन साइड में अगर यहाँ से नीचे निकलता है तो फिर आपको डाउन साइड में काफ़ी अच्छे लेवल मिल सकते हैं। और अगर मैं आपको अपना ओपिनियन कन्वेंशन बताऊँ ना कि मुझे लगता है कि silver अभी ना तो अप साइड में निकल रहा है ना ही डाउन साइड में। चांसेस अगर मैं आपको बताऊँ सेवनटीन परसेंट चांसेस जो इसके बने हुए हैं ना गाइस, वो गाइस इसके अप साइड में चांसेस हैं अभी निकलने के गाइस। अप साइड में यहाँ तक निकल सकता है अगर ये इसको ब्रेकआउट करता है तो, जो मैंने आपको लेवल बताए हैं। तो चलिए गाइस वीडियो भी काफ़ी बड़ा हो चुका है, वीडियो क्लोज करता हूँ। धन्यवाद ट्रेडर्स।